हेलो बच्चों, आगे बढ़ते हुए हमारा आज का टॉपिक है संधारित्रों का समांतर संयोजन, और इससे संबंधित जो प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है वो भी इसी टाइप का है, संधारित्रों के समांतर संयोजन का व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए। तो इसके पहले हम लोग श्रेणी संयोजन पढ़ चुके हैं, और जो कि हम लोगों ने देखा था कि जब संधारित्रों को एक के बाद एक श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं कुछ इस प्रकार से, तो हमने देखा था कि इनके विभव अलग-अलग होते हैं। अब यदि हम समांतर क्रम में जोड़ेंगे, इसका मतलब ये है कि हमने तीन संधारित्र समांतर क्रम में लिए इस तरीके से, और तीनों के जो टर्मिनल यहाँ पे मैं बना देता हूँ, एक एक पॉइंट यहाँ पे देना है और दूसरा पॉइंट यहाँ पे देना है, और तीनों का कनेक्शन कर देते हैं। अब इसके बाद ये जो टर्मिनल है इसे हम नाम दे देंगे ए, और ये जो है इसको नाम दे देंगे बी। अब जैसे ही हमने ये तीन जो है इसे बोलते हैं समांतर संयोजन, एक के नीचे एक और फिर उसके नीचे एक। अगर हम इसे C one, C two, C three नाम दे दें तो इसके बाद जब हम यहाँ से इसे आवेश देते हैं, ये देखिए हमने यहाँ से इसे Q आवेश दिया, तो Q आवेश यहाँ तक चलता जाएगा, लेकिन इस वाले पॉइंट पर क्या होगा, इस वाले पॉइंट पर इसे तीन रास्तों पर जाना है, एक, दो और तीन। कितने रास्तों पर जाना है? तीन रास्तों पर जाना है। तो यही जो Q charge की जो क्वांटिटी रहेगी वो तीन हिस्सों में बट जाएगी। पहला हिस्सा होगा Q1, दूसरा Q2 और तीसरा Q3। तो इस तरीके से दिया गया आवेश कितने भागों में बट गया? तीन भागों में बट गया। अब संधारित्र C1 को Q1 आवेश मिलेगा, संधारित्र C2 को Q2 आवेश मिलेगा और संधारित्र C3 को Q3 आवेश मिलेगा। तो ये तीन डायरेक्शन हो जाती हैं, यानी कि अब यहाँ पे आवेश समान नहीं है, जैसा कि हम लोग श्रेणी क्रम में यहाँ पे देख रहे थे कि Q आवेश मिला, इसको किन्हीं तीन रास्तों पर या कोई भी रास्तों पर नहीं चलना था, इसको केवल अपने एक ही रास्ते पर चलना था, इसलिए Q हमेशा Q ही रहा। तो Q जब समान होता है श्रेणी क्रम में तो विभव अलग-अलग होते हैं, लेकिन इस कंडीशन में यहाँ पे Q अलग-अलग हैं लेकिन विभव सबके कैसे हैं, समान ही है, क्योंकि दोनों दो पॉइंट A और B के बीच में ही तीनों संधारित्र रखे हुए हैं, इसलिए टर्मिनल तो दोनों के कैसे हैं। अब यहाँ से B से एक लाइन और यदि खींच दी जाए इस तरीके से, तो हम देखते हैं कि Q आवेश यहाँ Q1, Q2, Q3 इसको मिला, फिर Q1, Q2, Q3 और बाद में फिर Q बन जाएगा। इसका मतलब A और B के बीच में तीनों संधारित्र हैं तो टर्मिनल दोनों समान हैं, इसलिए दो टर्मिनलों के बीच का विभव हमेशा समान ही होता है, इसलिए तीनों संधारित्रों का विभव हमेशा कैसा होगा, एक सा होगा। तो बस अब इसमें एक बात निकल के आती है, वो क्या है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो आप सुन लीजिए। यहाँ पे अलग-अलग क्या है, कहने का मतलब जिसकी क्वांटिटी अलग-अलग हो, तो इसका सीधा सा जवाब ये रहेगा कि इसका जो आवेश है वो अलग-अलग है। कौन से क्रम में? समांतर क्रम में। लेकिन अगर बात करें श्रेणी क्रम की, तो श्रेणी क्रम में अलग-अलग क्या होता है, क्या आप बता सकते हैं कि श्रेणी क्रम में अलग-अलग क्या होता है? तो इसका भी जवाब ये रहेगा कि श्रेणी क्रम में अलग-अलग विभव होता है, जबकि समांतर क्रम में अलग-अलग आवेश होते हैं। अगर ये दो पॉइंट आप याद रखेंगे तो आप दोनों व्यंजक बड़े ही आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि इन दोनों में कंफ्यूजन रहता है कि हमें इसको लिखना कैसे है और कैसे इसको आगे सॉल्व करना है। तो बस छोटी सी बात पर ये दोनों व्यंजक टिके हुए हैं। जो चीज़ अलग-अलग है उसी से शुरुआत कीजिए। ये लाइन अपने आप में बड़ी ही महत्वपूर्ण है, जो चीज़ अलग-अलग है उसी से शुरुआत कीजिए। चलिए देखते हैं, अभी हमने इतना कर लिया है। अब जैसे ही हम Q charge देते हैं, Q1 यहाँ जाता है, Q2 यहाँ जाता है, Q3 यहाँ चला जाता है। अब यदि Q1 यहाँ पे जाएगा तो ये वाली जो प्लेट है इस पर प्लस आवेश आ जाएगा, तो प्रेरण के सिद्धांत से इस पर माइनस, इसके समीपवर्ती तल पर माइनस क्यू आवेश और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश। वही घटना यहाँ पर होगी। जैसे ही Q2 यहाँ संधारित्र C2 को दिया जाता है तो पहली प्लेट पूरी धनावेशित हो जाती है, जिससे प्रेरण का सिद्धांत कहता है कि इसके दूसरी प्लेट जो है इसके समीपवर्ती तल पर माइनस और दूरवर्ती तल पर प्लस, और यही घटना यहाँ पे होती है। तो इस सभी दूरवर्ती तल का जो प्लस आवेश है इस सभी को पकड़ के बिंदु बी तक पहुंचाया जाता है, तो ये सभी पॉजिटिव यहाँ पर आ जाता है, जिसका संपर्क हम बाद में अर्थिंग से यानी पृथ्वी से कर देते हैं। तो पृथ्वी से करने से क्या होगा, पृथ्वी से करने पर ये सभी धनात्मक आवेश पृथ्वी में चले जाते हैं और माइनस बस शेष बचे रहते हैं, जो कि धारिता को बढ़ाते हैं, क्योंकि माइनस जो है वो विभव को कम करते हैं, जिससे धारिता क्या होती है, बढ़ती है। ये हम लोग पहले के चैप्टर में पढ़ चुके हैं, पहले के टॉपिक में पढ़ चुके हैं। क्योंकि आप एक क्रम से पढ़ेंगे तो आपको हर चीज़ याद रहेगी, क्योंकि एक व्यंजक में पर्टिकुलर हर चीज़ें नहीं बताई जा सकती, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है, तो आपको क्रम से ही पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ से हमने इसकी अर्थिंग कर दी, तो सारे पॉजिटिव चार्जेस कहाँ चले जाते हैं, तो आंसर है पृथ्वी में चले जाते हैं। एक्चुअली में होता क्या है कि जो पृथ्वी के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उन सभी प्लस को डिस्चार्ज कर देते हैं। चलिए इतना तो आप कर लेंगे। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं और इसकी जो हमें भाषा लिखनी होगी वो कैसे लिखते हैं, आइए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे कि चित्रानुसार तीन संधारित्र C1, C2, C3 एक दूसरे के समांतर हैं।
और दूसरे प्रकार से हम इसे लिख सकते हैं कि संधारित्रों का समांतर संयोजन प्रदर्शित है। तो ये वाली लाइन थोड़ा और अच्छी है तो हम इसी को लिख देते हैं। अब इसके बाद यदि यहाँ पे देखें तो इन तीनों संधारित्रों की धारिता क्रमशः C1, C2 और C3 है। तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि इसमें C1, C2 और C3 धारिता वाले तीन संधारित्रों को समांतर क्रम में जोड़ा गया है। ये हम यहाँ पे लिख देते हैं क्योंकि तीनों संधारित्रों की धारिताएं हमने मानी है क्रमशः C1, C2, C3। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, इतना लिखा है संधारित्रों का समांतर संयोजन प्रदर्शित है चित्रानुसार, और हमें इसमें लिखना होगा। अब इसके बाद हम लिखेंगे तो C1, C2 और C3 धारिता वाले संधारित्रों को समांतर क्रम में जोड़ा गया है। इसके बाद तीनों संधारित्र जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इनकी पहली प्लेट ये वाली प्लेट, तो तीनों संधारित्रों की पहली प्लेट का संबंध बिंदु ए से और दूसरी प्लेट का संबंध बिंदु बी से किया गया है। तो ये हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो इसी तरीके से हमने लिख लिया तीनों संधारित्रों की पहली प्लेट का संबंध बिंदु ए से तथा दूसरी प्लेट का संबंध बिंदु बी से किया गया है। अब इतना लिखने के बाद यहाँ पे अगर हम चित्र की बात करें तो हम यहाँ से देखते हैं कि बिंदु ए को क्यू आवेश देने पर ये तीनों संधारित्रों में Q1, Q2 और Q3 के रूप में विभाजित हो जाता है। तो इसी टाइप से हम लिख देते हैं, जब बिंदु ए को Q आवेश देते हैं तो ये तीन भागों में Q1, Q2 और Q3 में विभाजित हो जाता है। तो ये वाली भाषा भी थोड़ी सी हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो Q आवेश किसको दिया है? बिंदु ए को। तो इसके आगे हमने लिख दिया है कि बिंदु ए को Q आवेश देने पर यह आवेश Q1, Q2 और Q3 के रूप में तीनों संधारित्रों में विभाजित हो जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ही हमने Q आवेश दिया तो पहले संधारित्र में Q1, दूसरे संधारित्र में Q2 और तीसरे संधारित्र में Q3, यानी कि ये यहाँ पे Q divide हो रहा है और विभव बिल्कुल भी नहीं है, V1, V2, V3 है ही नहीं, क्योंकि ये तीनों संधारित्र A और B दोनों टर्मिनलों के बीच में है, तो दोनों के बीच का विभवांतर समान ही रहेगा, VB minus V A equal है। तो यहाँ पे इसलिए आवेश तो अलग अलग हैं और जो चीज़ अलग अलग है उसी से स्टार्ट करना है, ये मैंने पहले ही आपको बता दिया है। तो अब यहाँ पे अलग अलग क्या है, क्या आप बता सकते हैं? तो अलग अलग है आवेश, इसलिए हम लिखेंगे पहले संधारित्र पर आवेश। अब धारिता के सूत्र की बात यदि करें तो C बराबर Q बटे V, तो Q का मान कितना होगा, क्योंकि आवेश की इस बार ज़रूरत है, तो C का गुणा V में करेंगे तो CV बराबर कितना आएगा, Q।
तो इसका मतलब क्या है कि Q जो है वो CV के बराबर है, लेकिन Q की जगह पर यदि Q1 कर देंगे तो क्या V1 होगा? आंसर है नहीं, क्योंकि V तो बदल ही नहीं रहा। C1 होगा तो इसका आंसर है हाँ, क्योंकि C1, C2, C3 तीन संधारित्र हैं, लेकिन विभव चेंज नहीं है इसलिए ये नहीं होगा। तो इसलिए आवेश Q1 बराबर C1 V, तो आवेश होगा Q1 बराबर, और यहाँ पे हम लिखेंगे C1 V। अब इसी प्रकार दूसरे संधारित्र पर आवेश Q2 बराबर C2 भी हो जाएगा और तीसरे संधारित्र पर आवेश Q3 बराबर C2 C3 भी हो जाएगा। इसलिए कुल आवेश, तो कुल आवेश तो हम जानते हैं कि Q है, जो कि वही डिवाइड हुआ था Q1 और Q2 और Q3 में, तो तीनों को यदि जोड़ देंगे वापस से तो Q ही बनेगा। तो Q की जगह पर हम लिख सकते हैं CV। ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, इस फॉर्मूले से अगर Q अकेला लिखना है तो CV हो जाएगा और 1 के फॉर्म में 2 के फॉर्म में बदलता रहता है। तो इसका रियल फॉर्मूला है CV। तो यहाँ पे हम लिखेंगे CV, यहाँ पे होगा C1V, यहाँ पे होगा C2V क्योंकि ऊपर से मान देख के रख रहे हैं, और C3V। चूँकि Q बराबर होता है CV, ये हमने इसके लिए लिखा है। अब यहाँ पे CV बराबर, यहाँ पे V उभयनिष्ठ है तीनों में तो V common, तो अंदर बचेगा V, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ, तो V उभयनिष्ठ निकाल लिया, तो क्या बचेगा C1 plus C2 plus C3, V से V cancel, तो हमें मिलेगा C बराबर C1 plus C2 plus C3, यही हो जाएगी परिणामी धारिता। तो समांतर क्रम में जब हमें निकालना है तो तीनों धारिताओं को जोड़ दीजिए तो टोटल आ जाएगी। यही परिणामी धारिता का व्यंजक है। ये वीडियो आप free online coaching by sandeep khare के माध्यम से देख रहे थे। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर वहां से देख सकते हैं। आइए अब हम इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। पहला शॉट, दूसरा, आशा करता हूं कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। Thank you.